गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं Manish Shukla RBS classes the परीक्षा गुरु के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि हम अपने पिछले लेक्चर रूल ऑफ डिविजिबिलिटी यानी विभाज्यता का नियम, इस टॉपिक के बारे में आपसे हमने चर्चा किया हुआ था और इस पर हमने बहुत विस्तार से किया हुआ है और जितने क्वेश्चन अभी तक हमको मिले हैं एक एक टाइप वाले, उस टाइप के क्वेश्चन चाहे टेट में पूछा गया हो, चाहे सुपर टेट में पूछा गया हो, चाहे एसएससी में पूछा गया हो, एमटीएस से पूछा गया हो या किसी भी वनडे एग्जाम में पूछा गया हो, मैंने ये प्रयास किया कि सारे क्वेश्चंस को आपको रख के हमने उस पर प्रैक्टिस किया हुआ है। और इस रूल ऑफ डिविजिबिलिटी पे लगभग मैंने 9 से 10 लेक्चर दोस्तों डाले हुए हैं। और मैं आपसे एक चीज़ कहा हूं और अभी भी कह रहा हूं, आगे भी कहूंगा कि दोस्तों मैं जब किसी टॉपिक को स्टार्ट करता हूं तो उस टॉपिक को मैं ज़ीरो से उठाता हूं। ये मान के चलता हूं कि हमारे साथ कुछ ऐसे भाई होंगे या बहन होंगे जिनको बहुत कम या हो सकता है उनका लेवल बहुत ही लो हो, उनको चीज़ें ना समझ में आई हो। जो मैथ्स का एक फोबिया होता है वो फोबिया उनके मन से दूर होना चाहिए। आखिर आप कोचिंग क्यों करते हो, किसी इंस्टीट्यूट से आप क्यों जुड़ते हो? आप इसलिए नहीं जुड़ते हो कि आपका नाम हो जाए कि नहीं हम तो फला कोचिंग पढ़ रहे हैं। नहीं दोस्तों, आप इसलिए जुड़ते हो कि कम से कम आप अपने दूर को, आप अपने फोबिया को दूर कर सके, अपने डर को दूर कर सके। आप कॉम्पिटेटिव या कंपटीशन के जो मेन स्ट्रीम है उसमें आइए और अपने सिलेक्शन को आप, अपने सिलेक्शन को आप पाइए। उसी दृष्टिकोण को मैं रखते हुए, उसी दृष्टि से मैं दोस्तों अपने क्लास को लेके चलता हूं। और मैं अभी तक जो आपको पढ़ाया हूं सारे लेक्चर आप लोग देख रहे हैं दोस्तों, लगातार आपका हमें प्यार मिल रहा है, हमारे चैनल्स को लगातार सब्सक्राइब भी आप लोग कर रहे हैं, लाइक भी कर रहे हैं और कमेंट भी कर रहे हैं। तो उसी सीरीज को मैं आज आगे बढ़ाते हुए एक छोटा सा टॉपिक है दोस्तों, एक छोटा सा टॉपिक है जिसका नाम है, जिसका नाम है, जिसको कहते हैं हम डेसिमल नंबर्स। डेसिमल नंबर्स। जब हमने नंबर सिस्टम का बेसिक इंट्रोडक्टरी क्लास लिया हुआ था, जहां हमने आप लोगों को बताया था कि रियल नंबर क्या होता है, इमेजिनरी नंबर क्या होता है, इंटीजर्स क्या होते हैं, या कहने मतलब होता है प्राकृतिक संख्या क्या होती है, पूर्ण संख्या क्या होती है, सम संख्या क्या होती है, विषम संख्या क्या होती है, इन सब चीजों की जो हमने चर्चा किया हुआ था, तो वहीं पर दोस्तों हमने आपको बताया था एक शब्द होता है डेसिमल नंबर्स। और डेसिमल नंबर के बारे में मैं वहां पर थोड़ा विस्तार से बताया था, लेकिन यहां मैं थोड़ा सा एक बार आपको फिर से रूबरू कराना चाहता हूं दोस्तों। अगर डेसिमल नंबर्स की हम बात करते हैं, डेसिमल यानी दशमलव नंबर, दशमलव संख्याओं की, तो वो हमारे तीन प्रकार के हैं। एक टर्मिनेटिंग होती है, एक नॉन टर्मिनेटिंग होती है, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग डेसिमल, एक होता है non terminating and non repeating decimal. तो इसका मतलब क्या होते हैं, आइए थोड़ा सा दोस्तों आगे चलते हैं।
देखिए जैसे <clears throat> गौर करिएगा दोस्तों, अगर इसके एग्जाम्पल मैं आपसे कहूं, इसके एग्जाम्पल होते हैं टर्मिनेटिंग डेसिमल। टर्मिनेट का मतलब होता है शांत हो जाना, यानी दशमलव के बाद एक निश्चित संख्या पर जाके वो दशमलव हमारा पूरी तरह से खत्म हो जाए, यानी वो फ्रैक्शन पूर्ण रूप से बदल जाए। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं दोस्तों आपसे कहूं एक बटे दो, तो आप इसको बोलते हैं सर जी इसका मतलब होता है जीरो पॉइंट का फाइव। एक एक दो दो एग्जाम्पल देंगे क्योंकि इस पर हम डिटेल से आपको चर्चा कर चुके हुए हैं। तो दोस्तों जो हमारा है जिसको हम बोलते हैं टर्मिनेटिंग डेसिमल, टर्मिनेटिंग डेसिमल का मतलब ये होता है कि जो कि दशमलव के बाद तुरंत हट जाए। जैसे दोस्तों और एग्जांपल, यदि मैं कहता हूं zero point seven three, zero point seven three, इसको हम क्या लिख सकते हैं? आप कहेंगे सर जी इसको हम तिहत्तर बटे का सौ लिख सकते हैं। तो हमारी बात तो आपको एक चीज समझ में आई होगी दोस्तों, क्या समझ में आई होगी कि ऐसी संख्या लेना है जो कि दशमलव के बाद हमारी तुरंत ही हट जाए, जो <clears throat> हट जाए। इसको हम क्या लिख सकते हैं? आप कहेंगे 73 अपॉन का क्या हो जाएगा 100। हमारी बात समझ में आ रहा है भाइयों? चलिए बस एक एग्जाम्पल समझनी है। मतलब दशमलव में जो संख्या है दोस्तों, दशमलव को हम पूरी तरह से भिन्न में कन्वर्ट कर सके उसी को हम क्या कहते हैं? डेसिमल नंबर्स। उसी को क्या कहते हैं? टर्मिनेटिंग डेसिमल, यानी शांत दशमलव। शांत मतलब कि दशमलव के बाद कुछ एक निश्चित संख्या पर जाके वो हमारा एक निश्चित डिजिट पर जाके वो संख्या हमारी क्या हो जाए? टर्मिनेट हो जाए। क्लियर? दूसरा इसका एग्जाम्पल क्या है दोस्तों, जिसको बोलते हैं नॉन टर्मिनेटिंग। नॉन टर्मिनेटिंग का मतलब होता है अशांत। दोस्तों नॉन टर्मिनेटिंग का मतलब क्या होता है? अशांत। नॉन टर्मिनेटिंग उसको क्या होता है? रिपीटिंग, यानी अशांत भी हो और साथ साथ क्या हो दोस्तों, रिपीट भी हो। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं कहता हूं zero point three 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 three, मतलब इस तरह से हम बढ़ते हुए जा सकते हैं, बोलो हाँ या ना। और इसको जब आप कन्वर्ट करते हो फ्रैक्शन में दोस्तों, तो हमारा फ्रैक्शन इसका क्या बनता है? आप कहते हैं एक बटे तीन। क्लियर है? और इसी नॉन रिपीटिंग, इसी नॉन रिपीटिंग, इसी non terminating and repeating decimal को, इसी non terminating and non terminating and repeating decimal, यानी जो दोहराव भी नहीं हो रहा है और उसके साथ साथ टर्मिनेट भी नहीं हो रहा है, यानी अशांत है, उसी को हम टॉपिक रूप में पढ़ेंगे दोस्तों। इसी को हम बोलते हैं रेकरिंग का टॉपिक। इसी को क्या बोलते हैं? रेकरिंग का टॉपिक। और रेकरिंग को हिंदी में क्या बोलते हैं? आवर्त संख्या या पुनरावृत्ति वाली संख्याएं इसको हिंदी में बोला जाता है। क्लियर है? इसको क्या बोलते हैं? पुनरावृत्ति वाली संख्याएं। आइए आगे क्या है तीसरा, non terminating and non repeating, यानी नॉन टर्मिनेटिंग यानी हट भी नहीं रहा है और साथ साथ नॉन रिपीटिंग यानी दोहराव भी नहीं हो रहा है। और इसी संख्या को दोस्तों हम क्या बोलते हैं? This is called irrational number. Irrational number को हिंदी में क्या बोलते हैं? तो आप कहते हैं इसी को बोलते हैं अपरिमेय संख्या।
जिस पर हम डिटेल से आपसे डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ बस मुझे इसलिए मैं इसको बता रहा हूं ताकि आपके जो मैं टॉपिक लेके चल रहा हूं दोस्तों, उस टॉपिक पर आप अपने आप को लिंक कर सको कि आखिर हम पढ़ने क्या जा रहे हैं। तो डेसिमल नंबर को तीन भागों में आपने बांटा, डेसिमल नंबर्स को आपने तीन भागों में बांटा। पहला भाग आपका क्या है दोस्तों? पहला भाग है टर्मिनेटिंग डेसिमल्स था। दूसरा क्या था दोस्तों? नॉन टर्मिनेटिंग था, जिसको शॉर्ट फॉर्म में एनटीआर कर सकते हैं, है ना। तीसरा है non terminating and non repeating, यानी अशांत दशमलव है लेकिन दोहराव भी नहीं हो रहा है, जिसको हम बोलते हैं अपरिमेय संख्या। और इस पर हम दोस्तों दो से तीन लेक्चर हम अपने RBS Classes The परीक्षा गुरु के चैनल पर डिटेल्स डाले हुए हैं, इसलिए उन बिंदुओं पर हम नहीं जाएंगे। हमारा आज का जो टॉपिक है वो टॉपिक दोस्तों रेकरिंग नंबर, आवर्त संख्या या पुनरावृत्ति संख्या है। इसी को हम बोलते हैं non terminating and repeating decimal. इसी को शॉर्ट फॉर्म में अगर मैं बोलूं तो दोस्तों आप बोलना एनटीआर। क्या बोलते हैं? NTR, non terminating repeating. Clear है? अब ये दो भाग में होता है आपके सामने से, एक होता है प्योर रेकरिंग, एक होता है इम्प्योर रेकरिंग, एक होता है शुद्ध रिपीट, एक होता है प्योर रेकरिंग शुद्ध आवर्त संख्या, एक होता है शुद्ध पुनरावृत्ति शुद्ध, और एक होता है दोस्तों अशुद्ध पुनरावृत्ति। एक क्या होता है? अशुद्ध, इम्प्योर। तो आइए इसके एग्जाम्पल को हम देखने का प्रयास करते हैं। देखिए दोस्तों, अगर शुद्ध की बात करें, हम इसको यहां लिख दे रहे हैं। शुद्ध का मतलब होता है कि दशमलव के बाद तुरंत अगर रिपीट होना शुरू हो जाए, देखो जैसे ये आपका है ना तीन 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 रिपीट हो रहा है। जैसे हम और example seven two seven two seven two, अगर हम इस तरह से रिपीट कर दें दोस्तों, जैसे मैं कहता हूं zero point three one seven three one seven three one seven, है कि नहीं है? देखो ये क्या है, दशमलव के तुरंत बाद संख्या रिपीट हो रही है। क्या हमारी बात से सहमत आप लोग? दशमलव के तुरंत बाद संख्या रिपीट हो रही है, उसको हम बोलते हैं प्योर रेकरिंग, यानी शुद्ध आवर्त या शुद्ध पुनरावृत्ति वाली संख्या। सेकंड के एग्जांपल, अशुद्ध का मतलब क्या होता है दोस्तों? मतलब कुछ एक संख्या को छोड़कर, कुछ एक डिजिट को छोड़कर अगर रिपीट होना शुरू होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं? इम्प्योर रेकरिंग। जैसे अगर मैं आपसे कहता हूं दोस्तों zero point seven three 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 three, अब आप एक चीज बताइए, यहां क्या देखा कि एक संख्या है ना, सात यहां रिपीट नहीं कर रहा, रिपीट कहां से कर रहा? Three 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 three.
क्लियर? आइए एक एग्जांपल और देते हैं आपको। जैसे मैं कहता हूं दोस्तों three point zero nine seven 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 है कि नहीं है? देखिए तो जीरो नाइन, देखो ये डेसिमल हमारा है, दशमलव है, जीरो नाइन को छोड़ के रिपीट कहां से हो रहा है? यहां से हो रहा है। इसमें सात को छोड़ के रिपीट कहां से हो रहा है? यहां से हो रहा है। तो हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये चीज तो समझ में आ गया होगा कि आखिर हम एनटीआर, नॉन टर्मिनेटिंग, एनटीआर मतलब non terminating repeating decimal, NTR जिसे हम रेकरिंग बोलते हैं, यानी आवर्त संख्या बोलते हैं, पुनरावृत्ति संख्या बोलते हैं, इसको हम दो भागों में बांटते हैं, एक शुद्ध होता है, एक अशुद्ध होता है। आखिर प्योर रेकरिंग हम किसे कहते हैं और इम्प्योर रेकरिंग हम किसे कहते हैं। तो इतनी चीजों से आपको समझ में आ गया होगा कि हम प्योर किसे कहते हैं, इम्प्योर किसे कहते हैं। अब आइए हम थोड़ा सा एग्जाम्पल पे आपको लेके दोस्तों हम बढ़ते हैं, ठीक है। आइए आइए <clears throat> देखिए, जैसे मान लीजिए, <clears throat> आराम से देखना दोस्तों, मैं बहुत सुकून से पढ़ाता हूं, बहुत धीरे पढ़ाऊंगा दोस्तों, एकदम बेसिक से आपको चीजों को समझाऊंगा। जैसे अगर मैं आपके सामने रखूं zero point three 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 और ये हम बढ़ते हुए आगे बढ़ जाए और इसे हम कहें change into fractions, change into fraction, ठीक है, यानी इसको भिन्न में बदलिए। तो दोस्तों ये चीज गौर करिएगा आप, इसको हम डिटेल से भी समझा देंगे, इसका हम बेसिक्स भी समझा देंगे। अगर इस संख्या को मैं आपसे कहूं, यदि मैं इस संख्या को आपसे कहूं कि इसे भिन्न में बदलना है, आप यही तो कहोगे कि सर अगर दशमलव के बाद की संख्याएं हमारी हटा दी जाए, रिमूव कर दी जाए, दशमलव के बाद की संख्या अगर हमारी रिमूव कर दी जाए, हटा दी जाए, तो संख्या आसानी से, संख्या इजी वे में हम उसको भिन्न में कन्वर्ट कर सकते हैं। आइए जैसे सपोज करिए दोस्तों, हमने आपके सामने यही सवाल रखा, मैं इसका शॉर्ट मेथड भी बताऊंगा, मैं इसका डिटेल भी बताऊंगा, दोनों चीजें आपको समझाऊंगा। अगर थोड़ी देर के लिए दोस्तों, यदि थोड़ी देर के लिए जैसे मैं कहता हूं चलो मान लेते हैं x बराबर x बराबर zero point three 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 three, इस तरह से हमने कुछ मान लिया, x की वैल्यू मान लिया। अब आप ये बताओ जीरो के बाद कितने ऐसे डिजिट्स हैं जो कि रिपीट हो रहे हैं? आप कहेंगे सर जी एक ही है, जीरो के बाद एक ही ऐसे डिजिट है जो लगातार रिपीट हो रही है, वो है क्या? थ्री। यदि हम दोनों पक्षों में, यदि हम दोनों पक्षों में दस का मल्टीप्लाई कर दे, इधर भी दस कर दे इधर भी, तो दोस्तों अगर इधर हम दस का करेंगे क्या होगा, दस एक्स हो जाएगा, इधर करेंगे दस का दोस्तों पॉइंट थ्री, ठीक है, इधर क्या हो जाएगा, लिखेंगे zero point three three three, इस तरह से आप आगे बढ़ते जाएंगे। इसमें हम कितने का गुणा कर रहे हैं दोस्तों, दस का, हमने दोनों पक्षों में दस का गुणा कर दिया। अब ये बराबर डिटेल क्या मिल जाएगा, दस का गुणा से तो एक, ये जो दशमलव हमारा यहाँ था ये उठ के दोस्तों यहाँ आ जाएगा, तो हमें मिलेगा थ्री पॉइंट, फिर आप कहेंगे थ्री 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 थ्री, मतलब वही आपका कहानी पहले वाली चलती हुई चली जाएगी।
यदि दोस्तों इसको हम इक्वेशन नंबर एक मान लें, इसको इक्वेशन नंबर दो, ध्यान सुनना, ये मैं डिटेल बता रहा हूं दोस्तों, जबकि डिटेल की आवश्यकता आपको एग्जामिनेशन में नहीं होती है। इसमें जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपको रेकरिंग नंबर दिए जाते हैं, या तो उनको जोड़ने के लिए बोल देगा या तो उनको घटाने के लिए बोलता है। दोस्तों ये दो ही तरह के क्वेश्चन बनते हैं। टेट में भी पूछा जाता है क्वेश्चन दोस्तों, सुपर टेट में भी पूछा जाता है, साथ साथ UP police, UPSI, SSC, banking सभी एग्जाम में दोस्तों इस टॉपिक से एक क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी हमेशा होती है। आइए अगर हम कहते हैं ये हमारा क्या हो गया दस एक्स, दोस्तों गौर से देखना, यदि मैं आपसे ये कहता हूं कि भाइयों अगर इक्वेशन दो, समीकरण दो से हम एक को घटा दें, दो में से एक को हम घटा देते हैं, तो दोस्तों दस में से दस एक्स में से हमने एक एक्स घटाया तो मेरे भाइयों यहां बचेगा कितना, आप कहेंगे सर जी होगा नौ एक्स। कितना आ जाएगा नौ एक्स, कितना होगा नौ एक्स। अब इनमें से ध्यान से देखना दोस्तों, यही थोड़ा सा सीखना आपको। अब इनमें से इसको घटाओगे तो हम आइए थोड़ा इधर लिख दे रहे हैं इधर, तो हमारा क्या है three point three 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 इस तरह से बढ़ रहे हैं। और दूसरा क्या है दोस्तों zero point zero point three three three, अगर हम इसमें से घटाएं, खुद सोच के देखिए तो ये दोस्तों इसमें जीरो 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 जीरो, यहां सिर्फ और सिर्फ क्या बचेगा, आप कहेंगे तीन बचेगा। तो घटाने का तरीका आपको मैं उम्मीद करता हूं कि समझ में आया होगा। तो ये दोस्तों घटाओगे तो यहाँ क्या मिलेगा थ्री, तो यहां से x की वैल्यू क्या आ जाएगी, आप कहेंगे तीन बटे नौ, और तीन बटे नौ का मतलब होता है एक बटे का तीन, और यही हमारा फ्रैक्शन है। बोलो हाँ या ना, समझ में आ रही चीजें? ये दोस्तों डिटेल मेथड है। अभी हम प्योर की चर्चा कर रहे हैं, अभी हम इम्प्योर रेकरिंग की चर्चा नहीं कर रहे हैं। पहले आप प्योर देख लीजिए दो चार एग्जांपल, ताकि आपको समझ में आ जाए कैसे हम इसको चेंज करते हैं। क्लियर है यहां तक? चलिए आइए दोस्तों अब इसी पे हम आपको लेके चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, सेकंड क्वेश्चन की तरफ आपके सामने हम बढ़ते हैं। आइए एक एग्जांपल और, और मैं इसका शॉर्ट मेथड भी सिखाऊंगा दोस्तों, पहले बार डिटेल देख लो। एक क्वेश्चन और, जैसे मैं कहता हूं सेकंड क्वेश्चन आपके सामने रख दिया कि अच्छा बताओ zero point four three four three four three और इसे आप भिन्न में बदलिए। डिटेल समझा देना, एक बार डिटेल समझिए, फिर हम इसको शॉर्ट पे लेके चलते हैं, आपको ऐसे लेके नहीं जाना है। यदि दोस्तों मैं आपसे कहता हूं कि हमने मान लिया कि x बराबर, हमने मान लिया x बराबर zero point four three four three four three, ये कहां तक है तो अनलिमिटेड तक है, हटा दिए। अगर अब दोस्तों हमें ये बताइए, आप सोचेंगे हम कितने का गुणा करें, दोस्तों सोच के बताइए कि दशमलव के कितने अंक हैं जहां से रिपीट होना शुरू होते हैं। आप कहेंगे सर जी दो अंक से है, तो दो अंक का मतलब क्या होता है सौ, दो का मतलब किससे गुणा करेंगे सौ से गुणा करेंगे, तीन का अंक का मतलब हजार से, चार अंक है तो दस हजार से, इस तरह से गुणा करते हुए चले आते हैं। तो हमने क्या किया, दोनों पक्षों में कितने का मल्टीप्लाई करें दोस्तों, तो मैं आपसे कहता हूं कि दोनों पक्षों में हम गुणा कर लेते हैं सौ का। ये हमने एक क्वेश्चन नंबर एक मान लिया। अगर सौ का गुणा करोगे तो ये हमारा हो जाएगा सौ एक्स, बराबर में सौ का गुणा करोगे दोस्तों ये तिरालीस इधर निकल के आ जाएगा, ये हो जाएगा forty three plus sorry forty three point, फिर कहोगे four three four three four three, मतलब वही आपका जो पहले आपका चले आ रहा है इक्वेशन नंबर दो। अब दोस्तों अगर मैं आपसे कहूं कि इक्वेशन दो में से एक को घटा दो, दो में से एक को घटा दो, तो आप यही तो कहोगे दोस्तों कि दो में से अगर एक घटाओगे, सौ में से हमने x घटाया, आप कहेंगे सर जी मिलेगा 99x मिल गया बराबर। अब इसमें से इसको घटाओगे तो ये सेगमेंट ये क्या होगा, घट के जीरो हो जाएगा, सिर्फ क्या बचेगा, आप कहेंगे सर जी तिरालीस बचेगा। तो मेरे भाइयों x बराबर क्या हो जाएगा, आप कहेंगे तिरालीस बटे का निन्यानवे। ये तो दोस्तों हो गया इसका डिटेल मेथड। क्या आप सहमत हो भाइयों? ये इसका डिटेल मेथड है, ठीक है, प्योर रेकरिंग का, अभी इम्प्योर नहीं बता, अभी प्योर बता, मैं इम्प्योर का भी डिटेल आपको बताऊंगा, पहले प्योर को सीख लीजिए आप लोग। अब दोस्तों ये बताइए, अगर इसका मुझे थोड़ा सा शॉर्ट में, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, then हम इसको शॉर्ट बताते हैं कि आपको एग्जाम में कैसे चलना है, आप उसको देखते हैं। पहले इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, देन हम अपने इसी चीज को हम एक लाइन में एक शब्द में बताएंगे कैसे इसका आंसर आएगा, देखते ही उत्तर आप दोगे। बताओ, ले लिया आपने स्क्रीनशॉट, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए अब हम दोस्तों इसी क्वेश्चन का हम आपको शॉर्ट फॉर्म लेते हैं, हटाते हैं इसको, देखिए। चलिए अब दोस्तों रेकरिंग का मतलब होता है आवर्त, और ये हम अभी एग्जाम्पल जो आपको समझाएं, ये दोनों एग्जाम्पल प्योर रेकरिंग के हैं। किसके दोस्तों? प्योर रेकरिंग के हैं, यानी शुद्ध आवर्त जिसको हम बोलते हैं। आइए अब हमें ये बता दिए, जैसे हमने पहला सवाल आपके सामने दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से रखा हुआ है, 0.3333 दिया गया है। इनको जहां से रिपीट होना शुरू हो दोस्तों, गौर करिएगा, शब्दों को ध्यान देगा, जहां से रिपीट होना शुरू हो, जितने डिजिट रिपीट हो, तो रिपीट यहां कहां से हो रहा आप कहेंगे तीन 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 तीन, माने एक ही ऐसी संख्या जो लगातार रिपीट हो रही है वो क्या है, तीन। तो सबसे पहले आपने लिख लिया तीन, और डेसिमल तो आपका दोस्तों हाई है, दशमलव आपका लगेगा, दशमलव बाद एक संख्या तीन। जितनी संख्याएं रिपीट हो रही हैं उतनी संख्याओं के ऊपर बार लगा दीजिए दोस्तों, उतनी संख्याओं पर बार। तो एक संख्या तो हमने एक बार, चाहे बार को एक लाइन खींच दो दोस्तों, और चाहे आप इसको एक पॉइंट बना दो, एक दशमलव टाइप बना दो, देखो हम ये बना दिए, इसका भी मतलब वही होता है, चाहे ऐसे बार हो जाए और चाहे दोस्तों बार का मतलब होता है एक लाइन खींच दो दोस्तों इसके ऊपर, ये क्लियर है हमारा आंसर। अब जब बार आ गया दोस्तों तो बार को फ्रैक्शन में कैसे हम कन्वर्ट करेंगे मेरे भाइयों, तो सबसे पहले जो संख्या दी गई उस संख्या को लिख लो, कितना हुआ तीन। जितनी संख्याओं पर बार लगा है, जितनी संख्याओं पर बार लगा है उतनी बार नौ आप लिख दीजिए, नौ से डिवाइड कर दीजिए। एक बार है तो आप नौ से डिवाइड कर दो, तीन बटे नौ का मतलब होता है एक बटे तीन। यही हमारा आंसर था। बोलो हाँ या ना।
है ना? एक सेकंड का आंसर दोस्तों, एक सेकंड का, देख उत्तर बता दोगे। सेकंड वाला क्वेश्चन दोस्तों, ये बता दो, सेकंड वाला जो क्वेश्चन आपको दिया है ये कहां से रिपीट हो रहा है? आप कहेंगे सर जी यहां दो दो अंक रिपीट हो रहा है। कितने का? दो दो का। देखो फोर थ्री, तो इसका आप फ्रैक्शन यानी भिन्न में जीरो पॉइंट जो रिपीट हो रहा है पहले आप उसको लिख लो, फोर थ्री लिख लिया। जितनी संख्याओं पर रिपीट हो रहा है दो, तो उतनी संख्याओं पर बार लगा दो। दो अंक, अंक है या दो संख्या अगर रिपीट हो रही है तो दो के ऊपर बार लगा दो। अब इसको फ्रैक्शन में अगर भिन्न में कन्वर्ट करना होगा तो क्या करेंगे, सबसे पहले पूरी संख्या को आप उतार लीजिए। कितना हो गया? तिरालीस उतार लिया आपने। जितने संख्याओं पर बार है उतने बार हम नौ लिखेंगे। दो संख्या बार है तो हम नौ कितनी बार लिखेंगे? दो बार। This is the right answer. बोलो हाँ या ना? बोलो दोस्तों, समझ में आया? कितना आसान सा है, कितना आसान है। ये मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूं प्योर रिकरिंग का, अभी मैं इम्प्योर की चर्चा करता हूं। आइए दोस्तों, अगर मैं अगला क्वेश्चन चलूं, क्वेश्चन नंबर थ्री, जैसे मैं कहता हूं कि अच्छा बताओ zero point three seven one three seven one three seven one, और मैं कहता हूं कि इसको आप, इसको आप फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो, भिन्न में कन्वर्ट करो, तो सबसे पहले मेरे भाइयों आप क्या देखेंगे, कौन सी संख्या रिपीट हो रही है? आप कहेंगे सर तीन सौ इकहत्तर, तीन सौ इकहत्तर, तीन सौ इकहत्तर, ये रिपीट हो रही है। तो पहले आप क्या करेंगे, उस तीन सौ इकहत्तर को लिख लीजिए एज इट इज. ये देखो जीरो पॉइंट लिख लिया आपने, zero point three seven one लिख लिया। अब जितनी संख्याएं रिपीट हो रही कितनी है, आप कहेंगे एक दो तीन, तीन संख्या रिपीट हो रही है, इन तीनों के ऊपर एक लाइन खींच दो, यही हमारा बार कहलाता है। अब अगर मैं कहता हूं इसको आप फ्रैक्शन में चेंज करो दोस्तों, तो आप सीधा सीधा कहेंगे कि सर जी पहले पूरी संख्या हम लिखेंगे तीन सौ इकहत्तर अपॉन में जितनी संख्याओं पर बार है, बार कितने हैं? एक दो तीन। देखो दशमलव के तुरंत बाद बार शुरू हो रहा है, इसी को प्योर बोलते हैं, इसमें कभी कंफ्यूजन मत होना। दशमलव के बाद तुरंत अगर रिपिटेशन हो रहा है, तुरंत अगर दोहराव हो रहा है, उसी को हम बोलते हैं प्योर रिकरिंग। अब तीन संख्या है दोस्तों, बट्टे में तीन बार नौ से हम भाग दे दें, क्या आप सहमत हो? अब कुछ बच्चे कहेंगे सर अगर इसको हमें इसको हमें फिर से अगर इसमें कन्वर्ट करना हो, दोस्तों होते तो दो तरीके, लेकिन जो सबसे ऑथेंटिक है मेरी नजरों में दोस्तों वो यही है कि नौ सौ निन्यानवे से आप भाग दे देंगे, जो आएगा वही आपका आंसर होगा। इस चीज को ध्यान रखना आप लोग, क्लियर है? चलिए अब दोस्तों आप कहेंगे सर जी दूसरा दूसरा बच्चे ये होता है कि जैसे अगर आप जाओगे इम्प्योर जाओगे तो वहां बड़ा कंफ्यूजन होता है, बहुत कंफ्यूजन होता है, इसलिए मैं कह रहा हूं कि सबसे बेस्ट तरीका है उस संख्या में भाग दे लो, है ना। आइए सेकंड वाले चलते हैं दोस्तों, दूसरा क्वेश्चन आपके सामने हम लेके चलते हैं। अगर दोस्तों मैं आपके सामने कहता हूं सेकंड क्वेश्चन पे, जैसे मैं आपसे कहता हूं कि अच्छा बताओ Zero point nine eight two seven nine eight two seven nine eight two seven. अच्छा ये बताओ, और इसके बाद दोस्तों हमने ये लगा दिया डैश डैश डैश। अब मैं आपसे कहता हूं इसको चेंज करिए फ्रैक्शंस में, यानी भिन्न में चेंज करिए। आप ये बताओ कितनी संख्याओं का रिपीटेशन हो रहा है दोस्तों, बोलो। आप कहोगे सर जी चार, देखो कितने हो रहा है, चार चार। सबसे पहले आप देखेंगे ये प्योर है या इम्प्योर है, आप कहेंगे सर जी प्योर है। क्यों? दशमलव के तुरंत बाद ये रिपीट होना शुरू हो जा रहा है। अब पहले हमने क्या बताया, फर्स्ट स्टेप आपको क्या करना है, पहले जितनी संख्याएं हैं वो लिख दो जो रिपीट हो रही हैं, नाइन एट टू सेवन लिख लिया आप लोगों ने। अब इसके बाद फिर वही नाइन एट टू सेवन, फिर नाइन एट टू सेवन। अब दोस्तों ये बताओ कितनी संख्याओं पर रिपीट हो रहा है, आप कहेंगे चार, तो ये देखो चार के ऊपर हमने लगा दिया बार। अब हम कहें आपसे अच्छा इसको मैं फ्रैक्शन में चेंज कर दो, भिन्न में चेंज कर दो, तो आप कहोगे सर जी भिन्न का मतलब पहले पूरी संख्या को उतार लो, nine eight sorry nine eight nine eight two seven और अपॉन में एक दो तीन चार, चार है तो चार बार नौ से इसमें क्या कर दो, डिवाइड कर दो। This is the right answer. मैं उम्मीद करता हूं कि प्योर रिकरिंग आपको समझ में आया होगा। तो आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं दोस्तों। अगर स्क्रीनशॉट लेना है तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, या तो आप हम कहें आगे, हम आगे बढ़ते हैं मेरे भाइयों, ठीक है। इसको उतार लीजिए और हम चलते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चलिए अब हम अपने अगले एग्जाम्पल चलते हैं। जैसे एग्जाम्पल आपके सामने रखता हूं zero point seven three seven three seven three और इस तरह से हमने आपके सामने एग्जाम्पल रखा। ये एग्जाम्पल किस चीज का है? ये एग्जाम्पल इम्प्योर रिकरिंग का है या प्योर रिकरिंग का है? तो आप ये कहेंगे कि सर जी ये बताओ ये दो दो डिजिट पे हो रहा है, बोलो यार ये दो दो डिजिट पे हो रहा है, रिपीट हो रहा है, तो ये भी हमारा प्योर रिकरिंग है। प्योर मतलब शुद्ध आवर्त है। अब ये बता दो दोस्तों, अगर इसका मैं डिटेल तो आपको बता चुका हूं या फिर से मैं एक बार रिपीट कर दे रहे हैं। यहां दो दो डिजिट अगर ये आप देख रहे हैं रिपीट हो रहा है, तो इसका मतलब ये है कि हम दोनों पक्षों में कितने का गुणा करेंगे, मन में सोच के बताओ। अगर एक डिजिट का रिपीट हो रहा है तो दस का, दो डिजिट का रिपीट हो रहा है सौ का, तीन है तो हजार, चार है तो दस हजार। थोड़ी देख लिए, मैं मान लेता हूं कि x बराबर हमें हो गया, हम मान लेते हैं zero point seven three seven three seven three, ये हमने मान लिया। क्लियर? दोनों पक्षों में अगर हम कहते हैं कि 100 का गुणा कर दो दोस्तों, कितने गुणा कर दो, 100 का गुणा कर दो, तो हम 100 का गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये होगा 100x, ये कितना हो जाएगा, ये होगा seventy three point seven three seven three seven three. Clear? आइए अब ये हमारा मान लेते हैं पहला इक्वेशन है, ये हमारा मान लेते हैं दूसरा इक्वेशन है।
अगर हम दूसरे इक्वेशन से पहले को घटा दें तो दोस्तों 100 में से x घटाएंगे तो आप कहेंगे सर जी निन्यानवे x हो जाएगा, बोलो हाँ या ना, बराबर। दशमलव के बाद देखिए इधर भी और इधर भी दोनों क्या बराबर, तो आपस में घट जाएंगे, तो बचे कितना, तिहत्तर बचे, कितना बचेगा 73, यानी x बराबर हमारा क्या मिल जाएगा, तो हमारा हो जाएगा तिहत्तर और बटे का निन्यानवे। सहमत है? This is the right answer this question. Clear है? आइए इसी को अगर हम शॉर्ट मेथड पे लेके चलते हैं, जैसा अभी हमने चर्चा भी किया हुआ है, तो हम कहते हैं कि 0.737373 ये आपको क्वेश्चन दिया गया है। सबसे पहले आप लिखेंगे पूरी संख्या जो रिपीट हो रही है, आप कहेंगे तिहत्तर रिपीट हो रही है, रिपीट लगातार तिहत्तर हो रही है, जितनी संख्याएं रिपीट हो रही हैं उतनी संख्याओं के ऊपर आप बार लगा दो। लग गया भैया बार। अब ये बार लग गया तो इसको हम लिखेंगे 73। अगर हम कहते हैं इसको आप हमें भिन्न में चेंज करिए, चेंज इनटू फ्रैक्शन, भिन्न में चेंज करना है दोस्तों, तो जितनी बार बार लगा है, जितनी संख्याओं पर बार लगा है उतनी बार 9 आप लिखेंगे। दो संख्याओं बार है, दो बार 9 लिखो। क्लियर है? तो ये है प्योर रिकरिंग का एग्जाम्पल, ये है प्योर रिकरिंग का एग्जाम्पल आपको हमने बता दिया। चलिए एक एग्जाम्पल आपके सामने और रखते हैं। देखिए अगर मैं आपसे कहता हूं 0.1273 1273 1273 और इसे आप किसमें कन्वर्ट कर दीजिए, इसे आप कन्वर्ट कर दो यानी इसे चेंज कर दो फ्रैक्शन में यानी भिन्न में। पहला स्टेप, फर्स्ट स्टेप क्या होगा इसका कि दोस्तों हम क्या करेंगे, हमें डिटेल नहीं जाना है, हम देखेंगे कितनी संख्याएं रिपीट हो रही है। आप कहेंगे सर जी चार चार संख्याएं रिपीट हो रही हैं, तो पहले आप लिखेंगे इसको बार में चेंज कर लो, लिखेंगे वन टू सेवन थ्री, आपने चारों संख्या लिख लिया जो रिपीट हो रही है, और चारों के ऊपर एक लंबी लाइन लगा दो, यही आपका बार कहलाता है। क्लियर? अब हमने जब बार में चेंज कर दिया तो इसको यदि हम कहें आप फ्रैक्शन में चेंज करो, तो पहले पूरी संख्या लिख लो बारह सौ तिहत्तर, अब बारह सौ तिहत्तर बटे जितनी संख्याओं पर बार है, एक संख्या, दो संख्या, तीन संख्या, चार संख्या, उतनी बार नौ लगा दो, और यही आपको कहलाता है प्योर रिकरिंग, जिसको हिंदी में बोलते हैं शुद्ध आवर्त। अब आइए अगला एग्जाम्पल मैं लेके चलता हूं। नेक्स्ट एग्जाम्पल जो हमारा होगा इम्प्योर रिकरिंग का। देखो अगला एग्जाम्पल हमारा क्या है, इम्प्योर रिकरिंग का। इम्प्योर का मतलब क्या होता है, जैसे मैं कहता हूं 0.2 और हम कहते हैं थ्री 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 थ्री, ये हमारा इम्प्योर है। दोस्तों अगर गौर से आप देखेंगे तो आपको एक चीज समझ में आ रहा होगा कि यार एक संख्या छोड़ के फिर रिपीट होना शुरू हो रहा है। बोलो हाँ या ना, ठीक है।
पहले इसका डिटेल मेथड हम जानने का प्रयास करते हैं। यदि हमने मान लिया कि x बराबर x बराबर 0.23333 ये आपको दिया गया, क्लियर। अब ये बता दो कि जब तक दशमलव के बाद की संख्याएं बराबर नहीं होंगी तब तक तुम घटा नहीं सकते हैं, तब तक हम दशमलव के बाद की चीजों को शून्य नहीं कर सकते, और जब तक हम शून्य नहीं कर सकते हैं तब तक इसे हम फ्रैक्शन में चेंज नहीं कर सकते हैं। आइए अगर हम इसको कहें कि आप चेंज करिए, कुछ दिमाग सोचिए, तो आप कहेंगे सर जी पहले हमारा दो है तो क्यों ना पहले दो को इधर कर दें, दशमलव के एक अंक के बाद है, यानी हम दोनों पक्षों में क्या कर दें दोस्तों, दस का गुणा कर दिए। आइए दोनों पक्षों में हमने क्या कर दिया, दस का मल्टीप्लाई कर दिया, दस का गुणा कर दोगे ये हो जाएगा दस एक्स बराबर ये होगा two point three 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 three, इस तरह से हमारा हो जाएगा। बोलो हाँ या ना, ये चीज समझ में आ रही है आपको? अगर मैं यहां से आपसे कहता कि सर जी इसको हम दो एक, इसको हम मान लें एक क्वेश्चन सपोज करो, अगर हम एक कह दें आपसे, इसको हम कह दें दो, और हम कहते हैं कि चलो दो में से एक घटा दो, क्या दशमलव के बाद यहाँ दो तीन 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 है, यहाँ सिर्फ दशमलव बाद तीन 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 तीन, क्या तीन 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 में से ये घटाओगे क्या जीरो होगा? आप कहें कभी भी जीरो नहीं होगा। इसका मतलब कि हम इसको इक्वेशन एक या दो नहीं मानेंगे। ये चीज तो आपको समझ में आई होगी, क्लियर। अब ये बता दो कि दशमलव के बाद तीन तीन है दोस्तों, तो अगर हम दशमलव के बाद तीन तीन को शून्य कर लिए, हम दोनों पक्षों में एक बार दस का गुणा और करेंगे। आप कहेंगे सर हम दस का ही गुणा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि एक ही संख्या है जो कि रिपीट हो रही है। अगर दो दो संख्याएं रिपीट होती हम सौ का गुणा करते, तीन तीन संख्याएं रिपीट होती है तो हजार हजार गुणा करते। तो हम कितने गुणा करेंगे, एक ही संख्या रिपीट हो रही है, तो पुनः हम कहेंगे एक बार फिर से हमने दोनों पक्षों में क्या किया, दस का गुणा। अगर दस का गुणा करेंगे तो ये मिल जाएगा हंड्रेड एक्स बराबर ये होगा टू, यहां पर गुणा होगा तो एक तीन हमारा इस पार आ जाएगा तो हो जाएगा तेईस दशमलव, फिर वही आपको कहेंगे थ्री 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 थ्री, ये हम बढ़ते हुए आगे चले जाएंगे। क्लियर। अब दोस्तों ये बता दो कि हम आपसे ये कहते हैं कि चलो ये हमारा हो गया, इसे हमने मान लिया ये पहला इक्वेशन और इसे हमने मान लिया दूसरा इक्वेशन, फर्स्ट समीकरण और सेकंड समीकरण। अगर मैं कहूं कि दो में से एक को घटाओ तो दोस्तों सौ में से आप दस एक्स घटाओगे तो आपको मिले कितना, आप कहेंगे सर जी नब्बे एक्स हमको मिल जाएगा। क्लियर है। अब दोस्तों हम इसको थोड़ा सा यहां लिख दे रहे हैं। हमारा दूसरा समीकरण क्या है, आप कहेंगे सर जी तेईस दशमलव दिया गया है तीन तीन तीन, इस तरह से हमारा दिया गया।
पहला समीकरण क्या है? तो दोस्तों आप कहेंगे two point three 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 इस तरह दिया, और अगर घटाएंगे दोस्तों तो दशमलव ये क्या हट जाएंगे, मतलब जीरो हो जाएगा। तेईस में से दो निकालेंगे तो हमको मिलेगा कितना, इक्कीस। क्या हमारी बात समझ पा रहे हैं? आइए, तो ये बराबर क्या मिला, इक्कीस। तो दोस्तों x की वैल्यू क्या हो जाएगी, x बराबर होगा इक्कीस और बटे का नब्बे। क्या ये किसी संख्या से कटेगा? कहेंगे बिल्कुल, तीन सते इक्कीस और तीन तीस हम नौ, हमारा आंसर सात बटे तीस है। ये दोस्तों इसका डिटेल मेथड है, जिसे बगल में लिख लीजिए, आपको इस मेथड पर कभी भी नहीं जाना है, ठीक है, इम्प्योर में। तो अब डायरेक्ट अगर हमको करना होगा तो हम कैसे करेंगे, क्योंकि हम कंपटीशन देना है, हमने इसका डिटेल आपको समझा दिया, ठीक है। आइए अब दोस्तों ये ध्यान रखना, कंपटीशन इसे हम कैसे करेंगे वो गौर करते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या है, zero point two three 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 three, ये हमारा क्वेश्चन। पहले आप ये पहचानना सीखो कि प्योर है या इम्प्योर है, यानी शुद्ध है या अशुद्ध। आप कहेंगे सर जी दशमलव बाद एक अंक तो दो है, फिर रिपीट होना शुरू होता है, तब ये क्या होगा, आप कहेंगे अशुद्ध दशमलव है। तो दोस्तों सबसे पहले आप संख्या लिखो जीरो पॉइंट, जहां से रिपीट होना शुरू हो वहीं जाके रुक जाओ। तीन पर रिपीट हो रहा, तीन पर जाके रुक जाओ। रिपीट कितनी संख्याओं को हो रहा है, सिर्फ एक ही संख्या तीन है जो रिपीट हो रही है, तो एक ही संख्या अगर रिपीट हो रही है तो उसके ऊपर आप एक बार लगा दो। यहां तक कोई डाउट हो बता दीजिए आप लोग, एक बार देखिए, घूरिए, और अगर कोई डाउट हो दोस्तों बिना संकोच के आप हमसे पूछ सकते हैं। अब ये बता दो, अब इसे चेंज हमें करना है, किसमें चेंज करना है मेरे भाइयों, तो इसको चेंज करना है भिन्न में। तो अगर भिन्न में चेंज करना, सबसे पहले पूरी संख्या को आप लिख लीजिए तेईस लिख लिया आप लोगों ने। जितनी संख्याओं पर बार है, बार एक ही पे है तो एक बार हम क्या लिखेंगे, नौ लिखेंगे, और जितने पर बार नहीं है उतनी बार जीरो, तो एक संख्या पर बार नहीं हमने जीरो लगा दिया, क्लियर। उनके अलावा जितनी संख्याओं पर बार नहीं है उतनी संख्याएं हम पूरे में से घटा देंगे। तो बार किस पर नहीं है, दो पे, तो तेईस में से दो घटाओगे दोस्तों क्या होगा, इक्कीस बटे नब्बे, और अगर इसको हम काटेंगे तो तीन सते इक्कीस और तीन दहा में तीस। क्या हमारा आंसर सेम है मेरे भाइयों, सात बटे तीस, सात बटे तीस। एक बार ध्यान रखना कि कैलकुलेशन दोस्तों हो सकता हमसे भी गड़बड़ हो जाए, हम भी कंप्यूटर नहीं है, इंसान है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों ऑफलाइन क्लासेस नहीं है, ऑफलाइन में होता क्या है, जैसे अगर हम लोग कुछ लिख देते हैं, मान लो कहीं मिसप्रिंट हो गया, नहीं ध्यान दिए ऐड करने में, सब्ट्रैक्ट करने में, यानी जोड़ने में, घटाने में, तो बच्चे तुरंत कहते हैं सर जी वहां आपने गलत लिख दिया। लेकिन दोस्तों यहाँ सिर्फ और सिर्फ हमारे सामने हम हैं और हमारी तन्हाइयाँ हैं, और तन्हाइयों में क्या है, कैमरा है, और कैमरे में हम आपको देखते हैं, और कैमरे मान के चलते हैं सारे हमारे भाई बहन कैमरे में ही बैठे हुए हैं जो हमको देख रहे हैं, ठीक है। आइए इसको उतार लीजिए दोस्तों। इस मेथड का यूज हम कभी नहीं करेंगे, ये सिर्फ हमने एक एग्जाम्पल दिया है, आपको डिटेल हमने समझा दिया कि सबसे पहले आपको ये समझ में आना चाहिए प्योर हम किसे कहते हैं, इम्प्योर। तो दोस्तों आज हमने सिर्फ आपसे दो ही शब्द की चर्चा किया है, इस पर आइए दो एक एग्जाम्पल आपके सामने मैं और रखता हूं।
अगर मैं कहता हूं कि अच्छा बताओ zero point two seven two seven eight two seven eight two seven eight three three three, अब मान लीजिए यही आपको दिया गया और आपसे कहा जाए इसको आप भिन्न में बदलिए, डिटेल से नहीं जाना दोस्तों। सबसे पहले आप पूरी संख्या को लिखिए zero point two seven eight और उसके बाद क्या है थ्री, इसके बाद थ्री नहीं, क्यों? क्योंकि तीन से ही रिपीट होना शुरू हो जाता है। तो सबसे पहला स्टेप बताइए क्या ये प्योर है या इम्प्योर है? आप कहेंगे सर जी अशुद्ध है। क्यों अशुद्ध है? क्योंकि दशमलव के बाद कुछ अंकों को छोड़कर तब रिपीट होना शुरू होता है, इसलिए अशुद्ध है। दूसरा स्टेप हमने आपको क्या बताया दोस्तों कि रिपीट कौन सी संख्या हो रही है? आप कहेंगे सर जी तीन हो रही है, तो जो रिपीट हो रहा है उसके ऊपर बार लगा दो, बाकी संख्या छोड़ दो। यहां तक कोई डाउट हो बता देना। अब मैं कहता हूं कि इसे आप भिन्न में कन्वर्ट करो, तो सबसे पहले पूरी संख्या को आप उतार लीजिए। सबसे पहले आप पूरी संख्या को उतार लीजिए। संख्या हमारी क्या है दोस्तों? संख्या हमारी है टू सेवन एट थ्री, पूरी संख्या उतार लिया बटे बार कितने पर, एक संख्या, जितने पर बार है उतनी बार नौ लिखिए, और जिस पर बार नहीं है एक दो तीन, उतनी बार जीरो, एक जीरो दो जीरो तीन जीरो। क्लियर? अब जितने पर बार नहीं है, जितने पर बार नहीं, कितने पर 278 पर, इस पर बार नहीं है, वही 278 इसमें से घटा दो और जो आएगा वही आपका आंसर होगा। आइए घटाते हैं। तेरह में से आठ घटाओगे दोस्तों कितना हो जाएगा? पांच। सात में से सात जाएगा जीरो, सात में से दो गया पांच। अब फिर दोस्तों ये दो का दो, अब बटे में नौ सौ। एक बार और चेक कर लीजिए, सॉरी नौ हजार। एक बार घटा लेना भैया गलत हो जाएगा, कहेंगे गुरु वक्त तो आ ही नहीं रहा है। टू सेवन एट थ्री, इनमें से घटाना कितना था? दो सौ अठहत्तर को डिलीट करना था, माने सॉरी घटाना था। तेरह में से आठ जाएगा पांच, सात में से जीरो, सात में से दो कितना होगा दोस्तों पांच, और ये होगा दो, यानी पच्चीस सौ पांच। हमारा आंसर सही। ये कुछ कटेगा दोस्तों, डिविजिबिलिटी का नियम बताया हूं। अंत में पांच है, पांच से कटेगा, काटिए इसको, पांच पच्चीस पच्चीस, पांच पच्चीस पच्चीस, जीरो पांच एक पांच। अब ये कितना होगा, पांच से कितना होगा अट्ठारह सौ। क्या और कुछ कटेगा? एक बार देखना, अगर कुछ कटे तो आप देख, तीन से कटेगा क्या? बिल्कुल कटेगा। तीन से काटिए, तीन इक्का तीन, दो तीन छः अट्ठारह, दो तीन सात, कट गया। अब बटे में छः सौ, और तो नहीं कटेगा, भाई चेक करना आप लोग, कटेगा देख लेना, ठीक है। एक सौ सड़सठ बटे का छः सौ। तो दोस्तों आज आपने देखा, आज हमने प्योर और इम्प्योर बता दिया। अभी इसमें हम अच्छे अच्छे लेवल के जो क्वेश्चन हमारे पड़े हुए हैं, जो टेट और super tet से लेके एसएससी मेंस तक के जो क्वेश्चन है, मैं उन सभी प्रश्नों पर आपसे डिटेल चर्चा करूंगा। और आज की क्लास में दोस्तों हमने सिर्फ और सिर्फ ये आपको बताने का प्रयास किया कि आखिर प्योर रिकरिंग किसे कहते हैं, इम्प्योर कहते हैं। प्योर को हमने डिटेल मेथड भी देखा, उसका हमने शॉर्ट मेथड भी देखा, उसी प्रकार से इम्प्योर का हमने डिटेल भी देखा और दोस्तों हमने शॉर्ट मेथड भी देखा। और इस तरह से हमने आज ये जाना, आज दोस्तों हमने सिर्फ ये जाना कि हमारा जो है रिकरिंग कहते किसे हैं और उससे हम कैसे कन्वर्ट करते हैं फ्रैक्शन यानी भिन्न में। तो आज के लिए हम अपने इस चैनल RBS Classes The परीक्षा गुरु से आज विदा लेते हैं दोस्तों, और कल इसी टाइम पर इसी चैनल पर हम इस टॉपिक को अच्छे अच्छे प्रश्नों के साथ आपके साथ पुनः उपस्थित होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।